मद्य प्रदेश में किसानों के लिए एक खुश खबरी सामने आई है बतादे की सरकार की तरफ से MSP पर बेचे जाने वाली खरी फसलों के लिए होने वाले रेजिस्ट्रेशन की तारीख बढ़ा दी गई है ये नए नियम प्रदेश के 6 जिलों पर लागू होंगे जिनमें रीवा, सतना, सिंग्रॉली, दमो, नर्वदापुरम और बैतूल शामिल है आपको बतादे की रीवा के किसानों के लिए भी ये खास खबर है प्रदेश के इन जिलों के किसानों को अब 21 अक्टूबर तक अप बहुत सारे किसानों ने अपना रजिश्ट्रेश नहीं करवाया था जिसके बाद प्रिशासन प्रदेश के किसानों को बहुत अधिक फायदा होगा आप को बता दी कि इससे पहले खरीब फसलों के रजिस्ट्रेशन के लिए अंतीम तारीख 14 अक्टूबर तक की थी लेकिन विभाग का सर्वर डाउन होने से बहुत सारे किसान अपना रेजिस्ट्रेशन नहीं करवा पा रहे थे इसी समस्या को देखते हुए विभाग की तरफ से रीवा सतना सिंगरॉली दमो नर्बदा पुरम और बैतूल की किसानों के लिए रेजिस्ट्रेशन की तारीख बढ़ा सकते हैं राज्य सरकार की निर्देशा नुसार किसान फसल बिक्री के लिए ग्राम पंचायद जनपत पंचायद सहकारी समिती MP किसान एप पर मुफ्त में रेजिस्ट्रेशन कर सकते हैं किसान फसल बिक्री के लिए MP Online कियोस के Community Service Center साइबर कैफे के जरिये भी अपना रेजि देनी होंगी यहां एक और ध्यान देनी वाली बात है कि फसल भुकतान पाने के लिए किसानों का अधार नंबर बैंक खाता और मोबाइल नंबर से लिंक होना जरूरी है बहुत बहुत धन्यवाद मेरा नाम स्वाती और आप देखते रहे विंध्याट आई